Hey welcome mom welcome to my channel Acute Learning जैसे कि मैंने बताया था कि ये फ़र्स्ट ग्रेड का सिलेबस है जिसे मैं कवर करने वाली थी अपने इस वीडियो में। लेकिन counting one to five hundred बहुत इजी है जो अपने बच्चों को आप सिखा सकते हैं। Number name O N E one T W O two ये भी इजी है। पर इन दोनों का वर्कशीट आपको बहुत जल्दी अवेलेबल मिलेगा मेरे इंस्टाग्राम पर, जिसका प्रिंट आउट आप निकाल कर बच्चों को, अपने बच्चों को प्रैक्टिस करा सकती हैं। आज मैं subtraction कवर करने वाली हूँ। Subtraction एडिशन एंड subtraction तो मैं subtraction को कवर करूँगी। I I can subtract correctly subtraction में मैं आज को फाइव मेथड बताने वाली हूँ। फाइव मेथड जिसके थ्रू आप अपने बच्चों को subtraction सिखा सकते हैं। और मैं उम्मीद करती हूँ कि एक ना एक में आपके बच्चे तो सब्ट्रैक्ट करना सीख ही जाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला method is using using picture. Using picture में आ, ये ये पहला मेथड है using picture. Suppose six minus two तो इसमें आप बच्चों को पिक्चर्स के थ्रू समझा सकते हैं, जैसे कि A one two three four five and six and then the second number is two so you can cut one two and then count one two three four. इसके थ्रू हम बच्चों को subtraction सिखा सकते हैं। ये है हमारा पहला मेथड। हमारा दूसरा मेथड है नंबर लाइन। नंबर लाइन में हम नंबर लाइंस के थ्रू बच्चों को मैथ सिखा सकते हैं। Suppose again I just take six minus two, so you can make a line one two three four five six seven eight nine and ten. So six number, this is six, so we start from six and we have to go back, it's a backward counting. So six and this is two, so we have to go two times back. So six five four और ये फोर नंबर आया, तो six minus two is four. This is the number line और इसके थ्रू हम अपने बच्चों को subtraction सिखा सकते हैं। हमारा थर्ड मेथड है टच मैथ। टच पॉइंट एक बहुत ही अलग कॉन्सेप्ट है जिसके थ्रू हम बच्चों को subtraction सिखा सकते हैं। इसमें वन टू थ्री जैसे कि देख, आप देख रहे हैं मैं यहाँ पर लिखी हूँ और हर नंबर पे टच पॉइंट है। वन में वन टू में टू टच पॉइंट थ्री में थ्री टच पॉइंट फोर में फोर टच पॉइंट फाइव में फाइव इसी तरह सिक्स सेवन एट नाइन तक है। मैं इसका एक अलग पिक्चर बनाकर इंस्टाग्राम पे डाल दूँगी। तो ये टच मेथड है। अब suppose again we take six minus two so we आपके बच्चों को बताना है कि हम ऊपर के नंबर पर टच पॉइंट नहीं डालेंगे, हम बॉटम नंबर पर टच पॉइंट डालेंगे। सो वन एंड टू अब सिक्स के बाद हम बच्चे को आपको बैकवर्ड काउंटिंग करना है। सिक्स फाइव फोर सो ये एक बहुत ही इजी मेथड है और बच्चे इसे बहुत जल्दी सीखते हैं सब्ट्रैक्ट करना। हमारा चौथा मेथड है काउंटिंग अप इसमें हम नंबर को ऊपर की तरफ़ गिनते हैं। अगेन मैं सिक्स माइनस टू ली हूँ, इसे इस तरह से करेंगे। टू है हमारा, हम इसके बाद के नंबर से काउंट करेंगे। So three four five and six there is a four number so the answer is four इस तरह से ये काउंटिंग हम अप की तरफ़ गिनते हैं। नीचे के नंबर को हम गिनते हैं जब तक कि हमें ऊपर का नंबर नहीं मिल जाता है। और फिर वही हमारा subtraction होता है। नंबर होता है मीन आंसर होता है। And fifth method is using manipulative ये हमारा लास्ट मेथड है। सो सिक्स माइनस टू हमने सेम नंबर को लिया है। तो इसको हम करने के लिए सपोज़ ये हमारा, मैं इसमें आपको कुछ ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा, सब या तो बीड्स है या तो कुछ इस तरह की चीज़ें हैं उस तरह से, और बच्चे इनको इस, इससे काउंट करके नंबर को करना सीखते हैं। मैं यहाँ करके दिखाती हूँ आपको। ये है one two three four five six. There is a six object right one two three four five six right अब हमें टू नंबर इससे निकाल लेना है। So one and two how many left left over here one two three and four so बच्चे फिर यहाँ पर लिखते हैं फोर। सो, ये है इसमें आप बच्चों को जो बच्चे बहुत छोटे होते हैं उनको इस तरह से बीच से या कोई भी ऑब्जेक्ट से आप इस तरह से बच्चों को subtraction सिखा सकते हैं। मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में एडिशन के फाइव मेथड को लेकर। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। Bye bye.